नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल रिवीव बाज़ार में एक बार फिर से दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपरिश्टार अजे देवन सर की माच आवेटेड फिल्म ताना जी दानसंग वारियर के अथरा दिनों के box office collections के बारे में और साथी साथ जानने वाले हैं सुपरिश्टार अक्षे कुमार की फिल्म गूड़ न्यूस के अभी तक के total box office collections के बारे में और जानने वाले हैं दोस्तों कि इन दोनों ही फिल्मों में आज किस फिल्म ने काफी अच्छा होल्ड किया है और इन दोनों ही फिल्मों का जो टोटल कलेक्शन है वो कितना हो चुका है तो चड़े दोस्तों बिना देरी के शुरुआत करते हैं देखते रहेगा पूरा विड आपको बॉल्यूट के मास महराजा अजे देवगन के साथ टेलेंटर सेफ अली खान शरत केलकर और काजोल नजर आई थी वह इस फिल्म का डारेक्शन क्या था ओम रावत ने 10 जनवरी को 3880 स्क्रिंस पर हिंदी और मराठी में लगने के बाद अजे देवगन के इस फिल्म ने अपने पहले दिन 15 करोड 10 लाग की कमाई की जोकि दिपिका पादुकोर्ण के फिल्म छपाक से क्लेश होने के बाद का कलेक्शन था यही वज़र रही दोस्तों की इस फिल्म को अपने पहले दिन को काफी दमाकेदार उपनिंग मिली बाद में इस फिल्म के कलेक्शन में काफी शानदा ग्रोध देखी गई क्योकि इस फिल्म को दोस्तों ओडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिवीउस मिले इस फिल्म की इ आजे देवगन, सैफ अली खान और शरत केलकर ने काफी अच्छा काम किया था, मोई दोस्तों इस फिल्म की स्टोरी के साथ साथ वी एफेक्स और एक्षन सीन्स भी काफी लाजवाब थे, यही वज़ा रही दोस्तों की ओडियंस इस फिल्म को देखने के लिए काफी जादा रही और इस फिल्म अपने शुरुआती तीन दिनों में लगबग 62 करोड रुपे कमाएं, फर्स्ट वीक में दोस्तों इस फिल्म के द्वारा काफी अच्छा होल्ड देखने को मिला, और इस फिल्म अपने फर्स्ट वीक में 118 करोड 99 लाख रुपे कमाएं, जोकि अजे द दोस्तों ये फिल्म सुपरिश्टा सल्मान कान की फिल्म दमंग 3 के लाइफटाइम कलेक्शन को सिर्फ अपने दो ही हफ्ते में क्रोस कर चुकी थी, और बॉक्स आफिस पर सुपरिश्टार अजे देखन सल्मान कान को पच्छाड चुके थी, अब यहाँ पर बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के तिसरे अफ्ते के कलेक्शन की, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सुबेदार ताना जी महाराज के उपर बनाए गई इस फिल्म को आडियस काफी पसंद कर रही है, हर्याना, यूपी और महाराज टिम ये फिल्म टेक्स प्री हो चुकी है यही वज़ा है दोस्तों कि ये फिल्म इन तीनोही स्टेट में काफी शांदार कमाई कर रही है, साथ ही में दोस्तों ये फिल्म पूरे नौर्थ इंडिया में धमाका मचा रही है, अगर बात करें इस फिल्म के थाड विक की, तो दोस्तों इस फिल्म इन अपने 15 वे दिन जो कि ठर्ड फ्राइडे का चोता सबसे बड़ा कलेक्शन था वो ही अगर बात करें इस फिल्म के 17 दिन के कलेक्शन की तो दोस्तों 17 दिन इस फिल्म ने बॉक्स आफिस पर काफी शांदार ग्रोध दिखाई हाला कि इस फिल्म की जो स्क्रिंस थी वो कम थी अगर दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स आफिस पर अपने 17 दिन स्क्रिंस अच्छी मिलती तो इस फिल्म का कलेक्शन लगबग 20 करोड रुपे को भी क्रोस कर चुका होता लेकिन अगर बात करें फिर भी इस फिल्म के 17 दिन की तो दोस्तो इस फिल्म अपने 17 वे दिन इंडियन बॉक्स आफिस पर कमाए है 14 करोड़ 50 लाक रुपे इसी के साथ दोस्तो ये फिल्म भारतिय इतिहास में अपने 17 वे दिन में सबसे जादा कमाई करने वाली दूसरी फिल्म बन चुकी है इस तरह से इस फिल्म का टोटल कलेक्शन इंडियन बॉक्स आफिस पर हो चुका है लगबग 127 करोड रुपे का वही अगर बात करें इस फिल्म के worldwide box office की तो दोस्तों worldwide box office पर ये फिल्म अपने शुरुवाती 17 ही दिनों में 300 करोण का अकड़ा पार कर चुकी थी और अजय देवगन के केरियर की सबसे बड़ी फिल्म बन चुकी थी अब यहाँ पर बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के 18 दिन के collections की तो दोस्तों बता दे आपको कि आज एक बार फिर से इस फिल्म की जो screen से उसे बढ़ा दिया गया है पंगा की थोड़ी बहुत स्क्रेंस और इश्टी डांकसर की थोड़ी बहुत स्क्रेंस एक बार फिर से ताना जी को मिल चुकी है और यही वज़ा है दोस्तों की यह फिल्म आल अपने 18 दिन बॉक्स ओफिस पर 22-25 परसेंट की ओक्यूपैंसी लेकर एक बार फिर से ओपन हो चुकी है और आज भी यह फिल्म लगबख 3.5-4 करोड रुपे आसानी से कमा रही है इसी के साथ इस फिल्म का टूटल कलेक्शन हो चुका होगा लगबख 231-232 करोड रुपे का मौई वर्ल्ड बाइट बॉक्स ओफिस पर यह फिल्म लगबख 305 करोड के आखड़े को आज पार कर चुकी होगी इसी के साथ दोस्तो लगबख 150 करोड के भारी बजट से बनाए गई अजय देवन सर की यह फिल्म इडियन बॉक्स ओफिस पर एक आल टाइम ब्लॉक्बश्टर हो चुकी है और जल्द ही यह फिल्म 300 करोड का आखड़ा भी पार करने वाली है तो आपको दोस्तो यह फिल्म कैसी लगी आप हमें अपनी राए कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा अब यहाँ पर बात कर लिजाए सुपर इस्टार अक्षर कुमार की ब्लॉक्बश्टर फिल्म गूड नूस के बॉक्स ओफिस कलेक्शन्स के बारे में जैसा कि इडियन बॉक्स ओफिस पर 27 दिसंबर के दिन रिलिस किया गया था जैसा कि आपसे भी जानते हैं दोस्तों कि एक कॉमेडे ड्रामा फिल्म थी और इस तरह की फिल्में बॉक्स ओफिस पर कुछ खास कमाई नहीं करती है लेकिन सिर्फ सुपर इस्टार अक्षर कुमार का नाम होने की वज़े से इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर हाउश्टेंडिंग कमाई की और अपने पहले ही अपते में ये फिल्म सलमान कान की फिल्म दबंग 3 के कलेक्शन्स को पीछे कर चुकी थी बॉक्स ओफिस पर दोस्तों लगबग 3100 स्क्रिंज पर लगने के बाद इस फिल्म ने पहले दिन 17 करोड़ 56 लाख रुपे की वह अपने शुरुआती तीन दिनों में इस फिल्म का कलेक्शन रहा था 66 करोड़ रुपे का पहले अपते में दोस्तों इस फिल्म ने काफी अच्छा होल्ड किया और कमाए लगबग 127 करोड 90 लाख रुपे जो कि दोस्तों अक्षर कुमार के केरियर में पहले अपते का सबसे जादा कलेक्शन था बात करें यहाँ पर इस फिल्म के सेकंड विक की तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने सेकंड विक में भी काफी अच्छी कमाए की और कमाए लगबग 23 करोड 46 लाख रुपे जो कि दोस्तों एक तरह से आउस्टेंडिंग होल्ड है तिसरे हपते में दोस्तों तानाजी रिलीज हो चुकी थी यही वज़ा रही कि इस फिल्म की जो स्क्रिंस थी वो पूरी तरह से कम हो चुकी थी उसके बाउजित भी इस फिल्म ने अपने तिसरे हपते में बॉक्स होफिस पर कमाए लगबग 15 करोड 24 लाख रुपे जो कि दोस्तों इस फिल्म को 200 करोड के आखड़े तक पहुचा चुकी थी अब यहाँ पर बात किजाए इस फिल्म के चोते और पाचवे हपते के कलेक्शन्स की तो दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म ने अपने चोते हपते में कमाए 6 करोड 9 लाख रुपे और अपने पाचवे हपते में यह फिल्म एक करोड की कमाए शुरुआती तीन दिनों में कर चुकी है इसी के साथ इस फिल्म का टोटल कलेक्शन हो चुका है लगबग 204 करोड 10 लाख रुपे का वह अगर बात करें इस फिल्म के हम लोग वल्ड-वाइट बॉक्स आफ़स की तो दोस्तों अकशय कुमार की ये फिल्म, उनके केरियर की अब तक की बिगेश्ट ब्लॉक्बस्टर बनी है और इस फिल्म ले वल्ल्वाइट बॉक्स आफ़स पर अभी तक कमा लिए है और बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन होगा वो हो चुका होगा लगबग 204 करोड़ 30 लाग रुपे का और इस फिल्म का जो लाइफ टाइम होगा वो लगबग 206-207 करोड़ के बीच में सिमट चुका होगा तो दोस्तों आपको इन दोनों ही फिल्मों में कौन से फिल्म जादा अच्छी लगी आप में अपनी राइ कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बॉक्स ओफिस से जुड़ी हर अपडेट के लिए आपके अपनी इस चैनल रिव्यू बाजार को सब्सक्राइब जरू कीजेगा धन्यवाद जेहीं जे भारत